गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे ICICI bank PO के बारे में, जिसका कि कल एक सितंबर दो हज़ार बीस को इसका ऑनलाइन ग्रुप डिस्कशन हुआ था। तो उसका एक्सपीरियंस जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कि कैसा आपका ग्रुप डिस्कशन था और कैसे आपको आगे प्रिपेयर करना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो पूरा वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दो, बेल आइकन दबा दो, ऑल पे सिलेक्ट कर दो, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूँ one by one. So friend, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा, मैंने जो पहले अपलोड किया था I C I C I bank P O group discussion, online group discussion और पीआई को कैसे क्रैक करें, ये वीडियो मैंने ऑलरेडी दो दिन पहले अपलोड किया था। अगर आपने उस वीडियो को देखा होगा तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आई होगी, क्योंकि सेम टू सेम वही टॉपिक्स आए थे और सेम टू सेम वैसा ही आपका ग्रुप डिस्कशन हुआ था जैसे मैंने आपको उस वीडियो में बताया था। ठीक है, वो एक ही वीडियो काफ़ी था आपका ग्रुप डिस्कशन क्लियर करने के लिए। ठीक है, तो सेम टू सेम वैसा ही आपका ग्रुप डिस्कशन हुआ था, ऑनलाइन ग्रुप डिस्कशन हुआ था। काफ़ी लोग डर रहे थे ऑनलाइन ग्रुप डिस्कशन कैसे होगा, लेकिन बहुत ही आसान हुआ है। जैसे कि मैंने रिव्यू देखा है, काफ़ी सारे लोगों ने मुझे भेजा भी है, बहुत ही आसान हुआ है। ओके, इंटरफेस की बात की जाए तो आपका ऑनलाइन ग्रुप डिस्कशन हुआ था, जैसे कि वीडियो कॉल कैसे होता है सेम टू सेम उसी तरीके का आपका, उसमें आपके एट टू नाइन मेंबर जुड़े हुए थे और दो ग्रुप डिस्कशन लेने वाले थे, एक सर और एक मैम। ओके, तो इस तरीके से आपका कुछ इंटरफेस था, बहुत ही आसान सा इसका इंटरफेस था। लाइक वीडियो कॉल हम लोग कैसे कर रहे, बस उसी तरीके का आपका इसका इंटरव्यू था। लेकिन अगर किसी का नेट स्लो हो गया होगा तो उसका ग्रुप डिस्कशन अच्छे से नहीं हुआ होगा। ओके, तो इंटरनेट आपका फास्ट होना, कम से कम वन एम बी पर सेकंड अगर आपका स्पीड है, पाँच सौ के बी पर सेकंड भी अगर आपका स्पीड है तो आराम से चल जाएगा। ओके, दूसरी बात आपका ड्रेस कोड, ड्रेस कोड जो है नॉर्मल था, कोई दिक्कत नहीं। फॉर्मल ड्रेस कोड अगर आप पहनते हो तो कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। वीडियो कॉल के थ्रू आपका इंटरव्यू था तो बहुत ही ईजी आपको लगा होगा। ओके, क्योंकि नॉर्मल जब हम वीडियो कॉल करते तो सेम टू सेम वैसा ही इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा और बहुत ही अच्छे वो ग्रुप डिस्कशन लेने वाले टीचर्स थे। ओके, सर और मैम। लेवल की बात की जाए ग्रुप डिस्कशन की तो पूरा हलवा लेवल का ग्रुप डिस्कशन हुआ था, कुछ भी इसमें डिफ़िकल्टी वाली बात हुई नहीं थी। ओके, तो कल मुझे एक मेल मिला था, हमारे एक सब्सक्राइबर है जिन्होंने मुझे भेजा था रिव्यू उनका। देखिए उनके रिव्यू में क्या था, नाइन लोग बैठे हुए थे। सबसे पहले इंट्रोडक्शन कराया गया सबसे, और फिर उसके बाद ग्रुप डिस्कशन का टॉपिक पूछा गया सबको वन बाय वन, जितने भी वहाँ पे स्टूडेंट जुड़े थे। ठीक है, तो सबको उनका फेवरेट टॉपिक पूछा गया। पहला जो टॉपिक था आपका technology changing the face of education. Okay, और दूसरा जो टॉपिक था आपका जनरलाइजेशन और स्पेशलाइजेशन। ये आपके टॉपिक से दोनों अलग अलग जीडी में हुए थे। ओके, तो सबको पहले टॉपिक पूछा गया और फाइनल ये फिक्स किया गया कि इस टॉपिक पे आपको बोलना है। ओके, सबसे बड़ी बात, आपका जो जीडी हुआ था ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में हुआ था। ओके, तो आपको इंग्लिश में ही बोलना है। अगर आप इंग्लिश में नहीं बोल पाते, अगर कुछ भी नहीं बोल पाते तो आप डिसक्वालीफाइड तुरंत के तुरंत वो कर देते थे। ठीक है, एक और बात, सभी लोग जब वहाँ पे डिबेट करने लगते थे तो अगर आप डिबेट करोगे वहाँ पे तो सिंपल सा आप रिजेक्ट हो जाओगे। ओके, डिबेट ज़्यादा नहीं करना है, जो पॉइंट आपको बोलना है वही आपको बस वहाँ पे एक्सप्लेन करना है, कोई डिबेट नहीं करना है। ऐसे ही हुआ उनकी जीडी में जो है डिबेट कर रहे थे तो डिबेट के कारण काफ़ी सारा डिस्टर्बेंस हो गया, ग्रुप डिस्कशन अच्छे से हो नहीं पाया। एक स्टूडेंट बहुत ज़्यादा ही डिस्टर्ब कर रहा था जिसकी वजह से उसको बाहर कर दिया गया था। ठीक है, तो ये बात बिल्कुल ध्यान रखिए, अगर आपका ग्रुप डिस्कशन क्लियर हो जाता है तो आपका पर्सनल इंटरव्यू भी क्लियर हो जाता है। ठीक है, तो ग्रुप डिस्कशन पे काफ़ी सारा जोर आपको देना है, फोकस आपको इसी पे करना है। लास्ट में सबसे जो है कंक्लूजन पूछा गया था, इसलिए जो डिस्कशन आप करोगे तो पहले ऊपर ऊपर आपको डिस्कशन करना है, लेकिन जो आपका कंक्लूजन है, जो भी आपसे सर पूछेंगे, मैम पूछेंगे, उनको आपको देना है। बहुत ही पोलाइट थे, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी उनसे बात करने में। ठीक है, तो यही कुछ एक्सपीरियंस था, बहुत ही आसान एक्सपीरियंस था। आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं, इनका मेल आया था। ओके, बहुत आसान होता है, इसके लिए आपको फिर से कोई ये वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। आराम से अगर आपने वो टॉपिक पढ़ के गए हैं तो डेफिनेटली आपका जीडी क्लियर होने वाला है, अगर आप अच्छे से बोल पाते हो वहाँ पे। तो एक प्रो टिप्स देना चाहूँगा, जितने भी लोग वहाँ पे ज्वाइन होंगे उनके नाम प्लीज़ आप लिख लीजिएगा। जैसे ही वो बंदा बोलता है तो अगर आप उसके अगेंस्ट में बोलना चाहते हो या उसके साथ बोलना चाहते हो तो उसका नाम लेके आपको बोलना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लीजिए कोई रवि नाम का बंदा वहाँ पे बोल रहा है, अगर आपको लगता है वो सही है गलत है तो आप उसका नाम लेके अपना जवाब दे सकते हो वहाँ पे। ओके, तो इस तरीके से आपको अपना ग्रुप डिस्कशन अच्छे से करना है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आराम से इसको क्वालिफाई कर सकते हैं। बहुत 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 ईजी होता है ये। ओके, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Good bye.